आज हम बनाएँगे बिल्कुल खट्टी मीठी चटपटी सी चटनी, जो देखते ही भूख लग जाए। आप बिना भूख के इसमें तीन से चार रोटी खा लेंगे। ये थ्री इन वन चटनी है, जिसमें जैम का भी स्वाद आएगा, चटनी का भी स्वाद आएगा और अचार का भी स्वाद आएगा। इतनी टेस्टी बनती है तो आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई करिए। ये चटनी मैंने सेव से बनाई है तो उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। मैंने बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाने की कोशिश की है और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलो इसको बनाना स्टार्ट करते हैं हम। इसके लिए मैंने एक सेव ले ली है। आपके पास कितनी सेव है, आप जितनी सेव की बनाना चाहते हैं उतनी ले सकते हैं। मेरे पास एक ही रखी थी तो मैं इसकी चटनी बनाऊँगी। तो मैंने धो के इसको थोड़ा सा काट लिया एक साइड से, उसको हम पीस कट करेंगे बारीक बारीक और बाकी इस तरह से मैं कट करूँगी। जो बीच में ख़राब पार्ट है, बीज वगैरह है, वो निकाल दे आप और बाकी को कद्दूकस कर ले। अगर आप इसको बारीक बारीक काट के बनाना चाहते हैं तो काट के भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने इतनी कद्दूकस कर ली, जो छिलके बचे थे वो हटा दूँगी और जो साइड में पार्ट रखा था उसको बारीक बारीक काट लिया। आधा चम्मच मैंने सौंफ, आधा चम्मच जीरे को भून के थोड़ा दरदरा कूट लिया है, थोड़े काजू और बादाम की कतरन ले लिए। अब मैंने कढ़ाई में एक चम्मच तेल ले लिया, जो बड़े वाला चम्मच होता है सब्जी वाला, और जब तेल गर्म हो जाए तो उसमें आधा चम्मच कलौंजी और थोड़ी सी हींग डाल देंगे और जो कटी हुई सेव हमने रखी थी वो पहले डाल के हम थोड़ा सा इसको भून लेंगे और बाद में जो कद्दूकस करके रखी थी उसको भी डाल देंगे। पहले आप सेव को भून ले अच्छे से। ये बहुत टेस्टी चटनी बनती है तो आप एक बार ये वीडियो देख के ज़रूर बनाएँ। एक मिनट हम भुनेंगे इसको, उसके बाद स्वाद अनुसार हम इसके अंदर थोड़ा सा नमक डाल देंगे ताकि सेव सॉफ्ट हो जाए, बाकी मसाले बाद में डालेंगे। सेव को आप पहले सॉफ्ट कर ले अच्छे से, बाद में हम मसाले डालेंगे। इस तरह से चलाते हुए हम इसको पकाएँगे। जब हल्की सॉफ्ट हो जाए तो इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। मैं एक चम्मच डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालूँगी और मसाले भी थोड़ी देर भून लूँगी ताकि कच्चे ना रहे। और जो सौंफ और जीरा मैंने कूट के रखा था उसको भी डाल दूँगी। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो आप ज़रूर डालें सौंफ और जीरा, इससे चटपटी बनती है चटनी। मिक्स करेंगे और ढक्कन लगा के हम सॉफ्ट होने तक अच्छे से पकाएँगे। इसमें पहले हमें चीनी नहीं डालनी है, पहले सेव को सॉफ्ट होने देना है। चीनी डालने के बाद इतनी सॉफ्ट नहीं होगी। सेव अच्छे से सॉफ्ट हो गई। अब मैंने इसके अंदर आधा कटोरी चीनी डाल दी है, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, लेकिन खट्टी मीठी बना रहे तो उसके अनुसार आप थोड़ी सी चीनी डाल दें। अब मैंने जो बादाम की कतरन और काजू लिए थे, वो भी इसके अंदर डाल दूँगी। मिक्स करके वापस मैंने एक से डेढ़ मिनट ढक्कन लगा के इसको पका लिया है। ये नॉन स्टिक कढ़ाई है तो मैं इतनी चलाने की ज़रूरत नहीं है। अगर दूसरी कढ़ाई ले रहे तो आप बीच बीच में चलाए, नहीं तो नीचे चटनी चिपक जाएगी। लगभग हमारी चटनी अच्छे से बन चुकी। जब ये झाग आने लगे तो मतलब हमारी चटनी पक चुकी है। मैंने इसमें एक से डेढ़ चम्मच वाइट विनेगर डाला है, सिरका बोलते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसमें नींबू डाल दें, ताकि जो खट्टी मीठी भी बनेगी चटनी है वो, और जो चीनी है वो जमेगी नहीं। गैस से नीचे उतार लिया है मैंने चटनी को। जो एक्स्ट्रा ऑयल दिख रहा था वो मैंने निकाल लिया है, क्योंकि जब चीनी डालते तो तेल छोड़ देती है चटनी, वो हम किसी सब्ज़ी में यूज़ ले लेंगे और मैं एक बर्तन में निकाल दूँगी। आपको देख के भी पता चल रहा होगा बिल्कुल टेस्टी बनी है और दिखने में इतनी सुंदर है, उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में टेस्टी है। तो एक बार आप ज़रूर बना के ट्राई करें और अगर आप फ्रीज से बाहर भी इसको रखेंगे तो पाँच छः दिन ये ख़राब नहीं होगी, क्योंकि हमने इसमें पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। और आप 10 से 12 दिन इसको फ्रीज में भी स्टोर करके रख सकते हैं। वैसे ज़्यादा दिन भी चल जाएगी, लेकिन इतने दिन बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। आप इसको पराठे, पूड़ी, ब्रेड किसी के साथ भी खाएँगे तो बहुत टेस्टी लगेगी। आप बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं, अगर कहीं सफ़र में जा रहे हैं तो साथ में ले जा सकते हैं। बच्चे आराम से खाएँगे इसको, पसंद भी करते हैं बच्चे, क्योंकि ये चटपटी है चटनी, बहुत टेस्टी लगती है। इसमें जैम का भी स्वाद आता है, चटनी का भी स्वाद आता है और जैसे अचार का भी स्वाद आता है। ये बहुत टेस्टी बन के तैयार होती है। तो इसके लिए आपको एक बार ये चटनी बना के ट्राई करनी पड़ेगी, क्योंकि ये चटनी इतनी टेस्टी है वो मैं बोल के नहीं बता सकती। जब आप बना के टेस्ट करोगे तभी आपको पता चलेगा। तो प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और ये चटनी आप एक बार ज़रूर बनाएं, सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो आप एक बार बनाएँ और ट्राई करें, खुद भी खाए, परिवार में भी सबको खिलाए और तारीफ पाए। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।
मैं उधर देर तक रुकूँगा।